नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही प्यारा सा बैग बना रही हूँ। इस बैग को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही कम समय में यह बैग बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने दो कलर के कपड़े से इस बैग को बनाया है। आप चाहे तो एक कलर के कपड़े से भी इस बैग को बना सकते हैं। अगर आपके पास ऐसा कोई ब्लाउज़ पीस रखा है जिसका ब्लाउज़ नहीं बनवाना है या फिर कुर्ती बैग बनाने के बाद कपड़ा बचा हुआ हो तो उससे भी इस बैग को बना सकते हैं। बैग अंदर भी देखिए पूरी फिनिशिंग के साथ बना हुआ है और बिना सामान रखे ही इस बैग का शेप साइज़ आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आ रहा है। एक छोटा सा पॉकेट बैग में अंदर की तरफ लगाया है मैंने। तैयार होने के बाद बैग का नाप कुछ इस तरह से है। लंबाई है इसकी ग्यारह इंच यानी कि इलेवन इंच और इसकी जो चौड़ाई है ना वो है दस इंच यानी कि टेन इंच। और यहाँ से देखिए बेस वगैरह जो साइड से इसका लगभग ये हो रहा है साढ़े चार इंच यानी कि फोर पॉइंट फाइव इंच। तो चलिए अब इस बैग को बनाना शुरू करते हैं। बैग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो पीसेस पहले से रेडी कर लिए हैं, क्विल्टेड है, नीचे अस्तर लगाया है। अस्तर के लिए मैंने पुरानी साड़ी का यूज़ किया है, बीच में मैंने फोम लगाया है और ऊपर ही मेन फैब्रिक, तीनों को मिलाकर इस तरह से मैंने सिल लिया है, ठीक है। तो ये दो पीस मैंने तैयार किया है, दोनों ही बिल्कुल बराबर हैं। अब दोनों का नाप मैं आपको बता देती हूँ। तो दोनों की जो लंबाई है ना वो है साढ़े ग्यारह इंच यानी कि इलेवन पॉइंट फाइव इंच और इसकी चौड़ाई भी साढ़े ग्यारह इंच यानी कि इलेवन पॉइंट फाइव इंच है। अब दोनों ही बराबर है, दोनों में से कोई सा भी एक पीस लेना है और कहीं से भी देखिए क्योंकि दोनों साइड से बराबर है तो कहीं से भी आप इसको बीच से ऐसे फोल्ड करके और यहाँ पर देखिए पिन वगैरह लगा ले ताकि जब हम इसकी कटिंग करें तो ये कपड़ा बिल्कुल बराबर रहे। तो यहाँ पर मैंने देखिए दो तरफ यहाँ पर अच्छे से पिन लगा लिया है। अब पिन लगाने के बाद अब इसमें हमें शेप देने के लिए पहले निशान लगाना है। तो यहाँ पर इस साइड देखिए बंद साइड है और यहाँ ऊपर की तरफ हम दो इंच पे निशान लगा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो इंच पे आपको निशान लगा लेना है और उसके बाद जिधर से खुला वाला साइड है ना वहाँ से हम तीन इंच पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए तीन इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। अब उसके बाद जो दो इंच पे निशान लगा है ना ऊपर, वहाँ से नीचे की तरफ हम पाँच इंच पे निशान लगा लेंगे। जिधर से ओपन साइड है, खुला वाला साइड है, उधर से हम पाँच इंच पे निशान लगा लेंगे। अब इसको इस तरह से देखिए जहाँ से तीन इंच और ये जो पाँच इंच दोनों को ऐसे तिरछा मिला लेना है। तो तिरछा मिलाने के बाद अब क्या करना है, नीचे की तरफ से हल्का सा इसको इस तरह से हमें गोलाई दे देना है, राउंड शेप देना है हल्का सा। तो ये लगभग एक इंच है, ठीक है। अब एक बार मैं फिर से आपको बता देती हूँ नाप, यहाँ दो इंच है, साइड से तीन इंच है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक पाँच इंच है। इस तरह से मैंने निशान लगाया है। अब इसको देखिए इसी शेप में हमें कट करना है। तो बस आप इस तरह से ध्यान से देखिए, जैसे मैंने कट किया है वैसे ही इसको कट कर लेना है।
तो यहाँ पर एक पीस को जैसे कट किया है ना, वैसे ही जो दूसरा पीस है उसको भी हमें कट करना है। तो इसको भी बीच से फोल्ड करेंगे और फिर इसमें देखिए चाहे तो आप इस तरह से रख के डायरेक्ट कट कर लें या तो फिर ऐसे निशान लगाते हुए कट करें। इस तरह से अब निशान मैंने लगा लिया है, अब इसको भी कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोनों पीसेस की कटिंग हो गई है। अब इसके बाद हम अंदर की तरफ पॉकेट लगा लेते हैं। तो यहाँ पर एक प्लेन कपड़ा मैंने लिया है, चौड़ाई इसकी है साढ़े पाँच इंच यानी कि फाइव पॉइंट फाइव इंच और इसकी लंबाई सात इंच है यानी कि सेवन इंच। अब इसमें हमें सात इंच लंबा जिप लगाना है। पॉकेट के ऊपर जिप को उल्टा रख के सिल लिया है मैंने। अब जिप को ऊपर की तरफ करके प्रेस स्टिच कर लिया है। तो यहाँ पर ये जिप लग गया है। अब साइड से जो एक्स्ट्रा जिप वगैरह है उसको हम काट लेंगे और जो पॉकेट है इसको बीच से फोल्ड करके नीचे की तरफ हम सेंटर में निशान लगा लेंगे। यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ ऐसे सेंटर में निशान लगा लेना है। अब कोई सा भी एक पीस लेंगे बैग वाला और फिर इसमें हमें अंदर की तरफ सेंटर में निशान लगाना है। तो यहाँ नीचे की तरफ देखिए अंदर की साइड मैंने निशान लगा लिया है। अब जो पॉकेट में निशान लगा है, बैग में निशान लगा है, दोनों को इस तरह से मिलाते हुए और फिर यहाँ दोनों साइड से इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और उसके बाद इसको पूरा सिल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये पॉकेट लग गया है। अब इसके बाद हमें इसमें बेल्ट लगाना है। तो बेल्ट के लिए मैंने ये दो पीस लिया है, दोनों की लंबाई बता दूं आपको। तो ये दोनों पीस बराबर है, दोनों की जो लंबाई है वो है इक्कीस इंच और चौड़ाई है इसकी तीन इंच, ट्वेंटी वन इंच लंबाई है और थ्री इंच चौड़ाई है। अब बेल्ट को क्या करना है ना, दोनों साइड से हमें इसको ऐसे फोल्ड करना है। दोनों साइड से फोल्ड कर लिया और फिर बीच से फोल्ड करके और सिल लेना है। इसी तरह से दोनों बेल्ट सिलकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोनों बेल्ट तैयार हो गया है। अब इसे हमें बैग में लगाना है। तो यहाँ पर देखिए साइड से ना हम छः इंच पे, सॉरी चार इंच पे निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए चार इंच पे निशान मैंने लगा लिया है दोनों तरफ से, यहाँ से भी चार इंच और फिर दूसरी तरफ भी चार इंच पे निशान लगा लेना है। अब जो चार इंच पे हमने साइड से निशान लगाया है वहीं पर बेल्ट को रखना है और फिर सिल लेना है। इस तरह से बेल्ट को रखते हुए और इसको सिल लेंगे।
अब दोनों में बेल्ट लगे है, अब जिप लेना है, जिप को अलग कर लेना है, ऊपर की तरफ ऐसे जिप को उल्टा रखते हुए सिल लेना है। उसके बाद जिप को और बेल्ट को दोनों को ऊपर की तरफ करना है और यहाँ पर प्रेस स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए ये जिप लग गया है। इसी तरह से जिप का जो दूसरा भाग है उसको बैक के दूसरे हिस्से में इस तरह से उल्टा रख के सिल लेना है। उसके बाद जिप को और बेल्ट को दोनों को ऊपर की तरफ करके प्रेस स्टिच कर लेना है। तो जिप लग गया है। अब इसमें हमें रनर को लगाना है। तो इस तरह से इसको देखिए बराबर रखते हुए दोनों बेल्ट को एकदम बराबर रखते हुए और इसमें हमें रनर को लगा लेना है। तो बहुत ही ईजी रनर को लगाना। जिधर से जिप थोड़ा सा बढ़ा हुआ है वहाँ पहले लगा के रनर को, उसके बाद दूसरी साइड लगा के इस तरह से रनर को खींच लेना है। अब यहाँ पर एक साइड मैंने पूरा लगा के निकाल लिया है ताकि दोनों तरफ बंद रहे, जब हम साइड सिले तो इजी मतलब फिनिशिंग रहे। तो यहाँ पर वापस से मैं ये रनर को लगा ले रही हूँ। तो ये देखिए रनर ये लग गया है। अब जो साइड वाला भाग है वो हमें रेडी करना है। तो उसके लिए देखिए आप नाप लें इस तरह से, जहाँ से कट है ना वहाँ से ऐसे घुमाते हुए आप यहाँ जहाँ तक ये आ रहा है वहाँ पर निशान लगा लें और इसी तरह से दूसरी साइड भी जहाँ से कट है वहाँ से निशान लगा लें और दोनों देखिए एकदम सीधा होना चाहिए इस तरह से, ठीक है। अब हम एक साइड से दूसरी साइड तक नाप लेंगे। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है जितना नाप आ रहा है ना उतना ही आपको कपड़ा रखना है, उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं रखना है और ना ही कम रखना है। तो यहाँ पर देखिए ये आ रहा है twenty two point five inch ना, तो हमें twenty two point five inch ही रखना है, चौड़ाई इसकी पाँच इंच है। तो यहाँ पर एक पीस मैंने रेडी किया है, क्विल्टेड पीस है, अस्तर फोम लगा हुआ है। इसकी जो लंबाई है ना ये है twenty two point five inch यानी कि साढ़े बाईस इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है पाँच inch, twenty two point five inch लंबाई और फाइव इंच चौड़ाई है। अब इसको क्या करना है कि ना बैग में हमें पहले दोनों साइड सिल लेना है, इस तरह से दोनों साइड मिलाकर सिल लेंगे। तो इसको देखिए इस तरह से दोनों को बराबर मिलाते हुए सिल लेना है। अब सिलने के बाद ना हम पहले दोनों साइड ना पाइपिंग करके फिनिश कर लेंगे। तो यहाँ पर ये लगभग डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा लेना है और इसको सिल लेना है मिलाकर। अब इसको दूसरी तरफ पलटना है और फिर ऐसे देखिए डबल फोल्ड करते हुए सिल लेना है। इसी तरह से दूसरा जो साइड है उसमें भी आप पाइपिंग करके फिनिश कर लें। तो ये दोनों साइड मैंने फिनिश कर लिया है, पाइपिंग हो गया है। अब इसको देखिए जहाँ से कट है ना यहाँ से इसको इस तरह से घुमाते हुए दूसरी साइड जहाँ तक कट है वहाँ तक पूरा इसको सिल कर कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से देखिए पूरा घुमाते हुए इसको सिल लेना है। तो अब यहाँ पर देखिए एक साइड ये सिल गया है ना, अब इसको दूसरी तरफ ऐसे पलटना है। उसके बाद क्या करना है कि ये दूसरी साइड भी जैसे कट है जहाँ से वहाँ से दूसरी साइड जहाँ तक कट है वहाँ तक हम इसको घुमाते हुए सिल लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए ये पूरा सिल गया है। अब यहाँ पर भी पाइपिंग कर लेंगे। तो यहाँ जहाँ से हमने सिलना शुरू किया वहाँ थोड़ा सा मोड़ते हुए इस तरह से इसको सिलना शुरू करेंगे, ठीक है। तो पूरा इसको घुमाते हुए अच्छे से, बहुत खींच के नहीं इसको सिलना है, थोड़ा सा देखिए इस तरह से ढीला रखते हुए इसको हम सिलेंगे पूरा। तो ये लगभग इसकी चौड़ाई डेढ़ इंच या दो इंच भी ले सकते हैं। इस तरह से घुमाते हुए सिलेंगे और ऊपर की तरफ जहाँ पर फिनिश है ना वहाँ पर यहाँ थोड़ा सा ऐसे मोड़ लेंगे। अब इसको दूसरी तरफ पलटना है और फिर ऐसे देखिए डबल फोल्ड करना है इस तरह से दो बार मोड़ते हुए और फिर इसको पूरा सिल कर कंप्लीट कर लेंगे। तो बस ऐसे ही ना दूसरा जो साइड है उसमें भी पाइपिंग को कर लें। तो यहाँ पर देखिए दोनों तरफ ये पाइपिंग मैंने कर लिया है। आप जैसा कि वीडियो में देख सकते हैं कि बैग का जो शेप और डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लग रहा है। अब इस बैग को फटाफट से सीधा करके देख लेते हैं। तो देखिए कितना प्यारा सा ये बैग बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही जल्दी बन गया, बहुत ही आसान तरीके से बन और दोनों जो कलर कॉम्बिनेशन है ना वो भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा इस तरह का बैग। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.